हेलो, राम राम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? ज़रूर बताइएगा। आज मैं लहसुन की चटनी की रेसिपी आप सभी के लिए लेके आई हूँ। तो इसमें सबसे पहले लहसुन को फोड़ के उसकी कलियाँ अलग करके इसको गर्म पानी से भिगा देंगे। इससे आसानी हो जाएगी हमें छीलने में। तो छील के ये देखिए, गर्म पानी में भिगाने से क्या है कि थोड़ी देर, आधा घंटा के लिए या पंद्रह मिनट के लिए भिगा दीजिए तो बढ़िया से फटाफट छिल जाती है। तो हमने छील लिया है, अब इसमें मिला लेंगे थोड़ा सा अदरक। इन दोनों को पीसेंगे, नमक डाल लिया, ज़रा सा पानी डाल लिया और इसको पीस लेंगे। मसाले में हल्दी, धनिया, नमक, मिर्च और ज़रा सा गरम मसाला। हरी मिर्च जिसके अंदर से बीज निकाल लिए हैं हमने और टमाटर काट लिया। कढ़ाई में डाला घी, गरम हो गया घी तो लहसुन को जो हमने अभी पीसा है उसको डाल देंगे। इसको सीधा ही डालेंगे और कुछ नहीं डाल रहे हैं। अब इसको हम खूब भुनेंगे। अब उसी जार में टमाटर को पीस लेंगे और लहसुन में जो हम भून रहे हैं उसमें हरी मिर्च को इसी समय डाल देंगे। थोड़ी देर पकने लग जाए तो टमाटर डाल देंगे पीस के। अब फिर से भुनेंगे। थोड़ी देर जैसे ही तेल किनारे किनारे दिखने लग जाए, यानी अलग होने लग जाए, तब तक इसको भूनते रहेंगे। आपको दिखाती हूँ मैं किस तरीके से किनारे किनारे जैसे ही तेल, अभी देखिए सीधा सीधा मसाले दिख रहे हैं ना, किनारे किनारे एकदम तेल अलग होने, देखिए। अब इस स्टेज पे ज़रा सा और भुनने के बाद में इसमें डाल लेते हैं अब मसाले। उसी जार में जिससे टमाटर पीसा था उसको थोड़ा सा धो के डाल दिया हमने, नमक डाल दिया, हल्दी, लाल मिर्च, ये तीखी वाली लाल मिर्च है, चटनी तीखी ही अच्छी लगती है, और डाल दिया एक चम्मच करीब धनिया। अब इसे फिर से भुनेंगे और खूब अच्छे से जब तक मसाला पक न जाए तब तक इसको भुनते रहेंगे। जैसे ही लगे कि तेल एकदम अलग होने लग गया है, उसके बाद इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला। आधा चम्मच गरम मसाला करीब इसमें डाल दीजिए।
अब इसकी खुशबू देखिए तो तुरंत ही बढ़ जाएगी। गरम मसाला भुनते ही बहुत अच्छी खुशबू भीनी भीनी आने लगती है। अब तेल इसके अलग होना शुरू हो गए हैं। जैसे एकदम से तेल जैसे ही किनारे किनारे अलग होने लग जाए, बस गैस को बंद करिए और चटनी बन के तैयार है। ये लहसुन की चटनी हमेशा सर्दियों में राजस्थान में बनाया ही हर घर में बनाते हैं लोग। इसको हमेशा पूरी सर्दियाँ रखते हैं और इसको बाहर रख दीजिए, ख़राब नहीं होगी। फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके देखिए कैसे तेल अलग हो गया ना, ये हो चुका है। इसको साइड में खाने के साथ में बाजरे की रोटी से, मक्के की रोटी से या गेहूँ की भी रोटी से इसे आप इंजॉय करिए। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। ये देखिए कितना बढ़िया लहसुन की चटनी ये बनी है। इसे सर्व कर लेते हैं। तो आप लोग बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। आज के रेसिपी का ब्लॉग यहीं तक। कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए फ्रेश ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.